नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Sarkari Alert. बात करेंगे दोस्तों, जैसा कि bssc inter level को लेके फाइनल रिजल्ट को लेके काफ़ी कैंडिडेट यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं कब मीटिंग होगा, कब काउंसलिंग का डेट आएगा। तो दोस्तों बता दें, बहुत ही बड़ी अपडेट ये है कि इस सप्ताह आपके यहाँ पे काउंसलिंग का डेट आने की उम्मीद है। और दोस्तों इस सप्ताह आपको विज्ञापन देखने को मिलेगा, कोई नोटिस देखने को मिलेगा कि अगले सप्ताह या अगले सप्ताह के अंदर 10 दिन में, एक हफ्ता के अंदर काउंसलिंग का आपको डेट दिया जाएगा अगले हफ्ता। तो आप ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर ये, ये निर्धारित तारीख में पहुँचे। और जैसा कि बीस ने कहा कि हम पहले बार में 1.1 गुना कैंडिडेट को बुलाएंगे। अब दोस्तों 2016 का क्या है मामला, तो बहुत सारे कैंडिडेट ने जो कि 2016 में भी फिर से ओपन हुआ था तो वहाँ पे भर दिया था। पहले ही यहाँ पे बता दें तो आपको बता दें विज्ञापन में ये साफ लिखा हुआ था कि 2016 में नहीं 2014 में आपका न्यूनतम 18 साल होना चाहिए। यही दोस्तों बात करें न्यूनतम शैक्षणिक तो देख सकते हैं प्रारंभिक शिक्षा में ऑनलाइन प्राप्त आवेदन अंतिम तिथि तक इंटर उत्तीर्ण होना चाहिए। यानी कि दोस्तों जो कैंडिडेट 2014 में, आपको बता दें अक्टूबर माह में यहाँ पे ये 2014 में लिया गया था, तो दो कैंडिडेट 2014 में पास कर गए थे, उनको यहाँ पे और उनका 18 साल पूरा हो गया था, वो कैंडिडेट तो वैलिड कैंडिडेट है। लेकिन जो जो कैंडिडेट आपको बता दें 2015 में पास किए थे इंटर और 2016 में पास किए थे इंटर, उनको काउंसलिंग में पूरी तरीके से निकाल दिया जाएगा। उनका देखा जाएगा कि आप 2015 में पास किए हैं या 2016 में, या, यानी कि दोस्तों और यहाँ पे हाई कोर्ट का आदेश जैसा था कि सिर्फ ऊपर का एज है, जो यहाँ पे ऊपर का एज 2014 एक आठ दो हज़ार चौदह के स्थान पर आपकी यहाँ पे तेईस एक दो हज़ार छः निर्धारित की गई। यानी कि जिन कैंडिडेट का आपका सैंतीस साल यहाँ पे हो रहा था 2006 में सैंतीस साल तक वो भर सकते थे। लेकिन दोस्तों नीचे का यहाँ पे जो एज है उसमें कोई भी यहाँ पे नहीं दिया गया है। जो भी कैंडिडेट आपको पता है 2015 के इंटर पास साथ साथ 2016 के इंटर पास कैंडिडेट भरा है, उनको काउंसलिंग में निकाल दिया जाएगा। अब दोस्तों कितनी सीट में कितनी सीट कैंडिडेट को खाली रह जाएगा वो तो दोस्तों कैंडिडेट के ऊपर या डिपेंड करेगा कि जो हमारे टॉपर कैंडिडेट है उसमें कितने 2016 वाले कैंडिडेट है। और दोस्तों आयोग की तरफ से ये साफ कर दिया गया है कि कोई भी सीट जो है आपके नॉन टाइपिंग जो सीट है वो खाली नहीं रखा जाएगा, सभी सीटों को दोबारा काउंसलिंग बुला के भर दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों फिजिकल का जो सीट है वो खाली आपका रह सकता है, क्योंकि अगर ज़्यादा कैंडिडेट फिजिकल तो पास में यस या नो ही होता है, पास या नहीं तो फेल। लेकिन जो टाइपिंग में आपका हो सकता है कि पहले पाँच परसेंट एरर को बुलाया जाए, उसके बाद दस परसेंट एरर को बुलाया जाए, तो उसको धीरे धीरे कटअप को घटाकर यहाँ पर पूरा कर दिया जाएगा सीट, और नॉन टाइपिंग पोस्ट को भी कर दिया। लेकिन फिजिकल का पोस्ट यहाँ पे कुछ खाली रह सकता है, जो भी कैंडिडेट पास नहीं किए है और यहाँ पे कोई भी काउंसलिंग में सीट खाली रह जाता है तो इस तरीके से आपको भरा जाएगा दोबारा काउंसलिंग लेकर। तो ये दोस्तों बतानी थी अपडेट कि इस हफ्ता अगर आता है आपका काउंसलिंग रिलेटेड डेट तो अगला हफ्ता काउंसलिंग आपका काउंसलिंग का डेट यहाँ पे हो सकता है, कुछ ना कुछ तो आपका नोटिस इस हफ्ता आने की उम्मीद है। फिर फिलहाल दोस्तों मिलते हैं, यही बहुत ही बड़ी अपडेट थी। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, ऐसी पल पल की अपडेट पाए।